नमस्कार, YouTube channel ANUNIVERSE STUDY में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे HSSC परीक्षा TAXATION INSPECTOR जो एडवर्टाइजमेंट नंबर ग्यारह बटे दो हज़ार पंद्रह और कैटेगरी नंबर दो के अंतर्गत 30 JULY 2017 को आयोजित हुई मॉर्निंग शिफ्ट में। और इस परीक्षा की सीरीज नंबर छः में हिंदी विषय से संबंधित पूछे गए प्रश्नों को हम डिस्कस कर रहे हैं। पहले तीन प्रश्न जो हमें दिए गए हैं उनमें निर्देश ये है कि निम्नलिखित वाक्यों में उपयुक्त शब्दों द्वारा रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं और इनमें से एक विकल्प ठीक है और उसका चयन कीजिए। तो पहला प्रश्न है, वह छोटा मोटा धंधा करके अपनी रिक्त स्थान पाल लेगा। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, आजीविका पाल लेगा। अगला प्रश्न है, संसद के दोनों भवनों में इस विवाद ने शीघ्र ही एक रिक्त स्थान रूप ले लिया है। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, अप्रत्याशित रूप ले लिया है। कितने मन के रिक्त स्थान ढहे तक खड़ी हुई यह मधुशाला है। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, महल। कितने मन के महल ढहे तक खड़ी हुई यह मधुशाला है। अगले दो प्रश्न हमारे पास हैं, प्रश्न नंबर चार और पाँच। इनके लिए निर्देश ये है कि निम्नलिखित प्रश्नों में रेखांकित अक्षरों में लिखे शब्दों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द या शब्दों का चयन कीजिए। प्रश्न नंबर चार, आपकी कृपा के हम सदा ऋणी रहेंगे। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, आभारी रहेंगे। अगला प्रश्न है, भगवान शिव के वाहन ऋषभ का नाम नंदी है। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, बैल। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छः और सात। इनके लिए जो निर्देश है वो इस प्रकार है कि निम्नलिखित वाक्यों के प्रथम और अंतिम भाग को क्रमशः एक और छः की संज्ञा दी गई है। उनके बीच आने वाले अंशों को चार भागों में बांटा गया है। य, र, ल, व की संज्ञा इनको दी गई है। चारों भाग उचित क्रम में नहीं हैं और इन अंशों को उचित क्रमानुसार व्यवस्थित करना है और वाक्य को ध्यान से पढ़कर दिए गए विकल्पों में से इनका उचित क्रम चुनिए। प्रश्न है, चलचित्र के अनेक लाभों के साथ साथ यह र ल व हमें दिए गए हैं। उसके बाद है पर कुप्रभाव डाल रही हैं। तो जो सही क्रम है वो हमें बताना है। इस प्रश्न में क्या आएगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, य व र ल। मैं इसको पढ़कर सुनाता हूँ आपको। चलचित्र के अनेक लाभों के साथ साथ आज के अश्लील चित्र घृणा की भावना को उपजाते हैं और काम वासना की प्रधानता जनता के स्वास्थ्य पर कुप्रभाव डाल रही है। अगला प्रश्न भी इसी प्रकार है। एक और छः की संज्ञा पहले और अंतिम जो भाग है उनको दी गई है। यदि आधुनिक चलचित्र और हमारे जीवन विकास के साधन दोनों के बीच में यह र ल का ऑप्शन दिया गया है, जो सही क्रम है वो हमें बताना है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, व र य ल। यदि आधुनिक चलचित्र हमें धार्मिक शिक्षा के साथ साथ उपयोगी शिक्षाएं देने लग जाएं तो वे अपव्यय नहीं अपितु हमारे जीवन विकास के साधन हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ से दस। ये तीनों मुहावरे पूछे गए हैं, इनका हमें सही अर्थ बताना है तीनों मुहावरों का। आठवां प्रश्न है, कान का कच्चा मुहावरे का क्या अर्थ है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, दूसरों की बातों पर सहज विश्वास करना। अगला प्रश्न है, गच्चा खाना मुहावरे का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या है? इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन ए, धोखे से ठगा जाना। अगला प्रश्न है, कोल्हू का बैल मुहावरे का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या है? इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन ए, दिन रात काम करते रहना। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE STUDY को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।